अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम KINETIC THEORY OF GASES AND RADIATIONS इस चैप्टर के NUMERICAL PROBLEM का पहला पार्ट करने वाले हैं। तो अपनी बोर्ड की बुक में जो टेक्स्ट बुक में जो क्वेश्चंस दिए गए हैं तो हम उन्हीं को यहाँ पर करेंगे। अ, पहला क्वेश्चन जो इस बुक में दिया गया है वो आप देखिए। If pressure of an ideal gas is decreased by 10% isothermally then its volume will be. यानी इस प्रॉब्लम के अंदर आपको ये दिया हुआ है कि अगर किसी आइडियल गैस का प्रेशर 10% आइसोथर्मली कम होता है, आइसोथर्मली मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर के साथ में, then its volume will be, और नीचे चार ऑप्शंस आपको दिए हैं, decrease by 9%, increase by 9%, decrease by 10%, increase by 11.11%। तो आप देखो इस प्रॉब्लम को किस तरीके से हम कर सकते हैं। आ, सबसे पहले आ, इस प्रॉब्लम के अंदर आपको बोला गया है आइसोथर्मली, इसका मतलब temperature is constant. Isothermal process किसको बोलेंगे? जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट होगा। ओके, अब इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के अंदर प्रेशर जो है वो डिक्रीज हुआ 10% से, तो हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पर इनिशियल प्रेशर जो है वो ले लेंगे 100। ओके, और फाइनल प्रेशर जो है it is decreased by 10%। तो अगर वो 10% अगर कम हुआ है और इनिशियल वैल्यू अगर हम 100 लेंगे तो इसका मतलब ये हो जाएगा 100 माइनस 10, क्योंकि 10% कम हुआ, 100 में से 10 कम हुआ, तो इसका मतलब ये हो जाएगा 90। ओके, अब यहाँ पर उसने बोला है then its volume will be, तो हम एक काम करेंगे, जैसे हमने प्रेशर यहाँ पर 100 लिया है तो हम लोग इनिशियल वॉल्यूम जो है वो भी 100 लेंगे। तो अब हमारा जो टारगेट होगा वो होगा कि we to मालूम करना, मतलब फाइनल वॉल्यूम जो है वो मालूम करना है। तो सबसे पहले क्योंकि हमको टेम्परेचर कांस्टेंट दिया हुआ है, आइसोथर्मल प्रोसेस है, तो आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है बॉयल्स लॉ का, और बॉयल्स लॉ जो है वो ये है P one V one is equal to P two V two. Okay, बस इस फॉर्मूले के अंदर बॉयल्स लॉ का ये जो फॉर्मूला है इसके अंदर सब, सभी वैल्यूज रख देंगे। पी वन, पी वन की वैल्यू है 100, वी वन, वी वन की जो वैल्यू है वो 100 है। ये 100 इसलिए लेना है क्योंकि इनिशियल वैल्यू हम 100 ले रहे हैं दोनों भी। Okay, is equal to P two, P two की वैल्यू हमने देखा 100 माइनस 10 यानी 90 इंटू वी टू हमारा टारगेट है।
तो ये हो जाएगा V two is equal to hundred into hundred divided by ninety. और इस तरह से अगर इसको सॉल्व करें तो ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाता, हंड्रेड इंटू टेन ये हो जाएगा one thousand divided by nine. इसका मतलब V two is equal to one thousand को अगर आप नाइन से डिवाइड करेंगे ये आएगा, आप देखो इसको डिवाइड करके यहाँ डिवाइड कर सकते हैं वन थाउजेंड और इसको नाइन से डिवाइड करें तो नाइन वन ज़ा नाइन वन, फिर ज़ीरो, फिर नाइन वन ज़ा नाइन, फिर वन, फिर ये ज़ीरो उतार दो, फिर नाइन वन ज़ा नाइन, फिर वन, फिर लगाओ पॉइंट, लगाओ ज़ीरो, फिर वन। इसका मतलब ये वन वन आते रहेंगे तो ये we to की वैल्यू आ गई one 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 point one one. Okay, अब आप देखो इनिशियल वैल्यू हंड्रेड है और फाइनल वैल्यू hundred and eleven point eleven आई है, यानी hundred and eleven point one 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 आ रही है। इसका मतलब अगर हम यहाँ पर, परसेंटेज इंक्रीज की अगर हम बात करें तो वो आ जाएगा hundred and eleven point one one minus hundred, मतलब eleven point one one percent. तो उस पर्टिकुलर गैस का जो वॉल्यूम है it will be increased by eleven point one one percent. Okay, तो इस बुक में जो आंसर्स दिए हुए हैं उनमें से डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। ठीक है, तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अ, अगला जो प्रॉब्लम आपको इसमें दिया हुआ है वो आप लोग देखो। अगले क्वेश्चन में एक्चुअली ये रेडिएशन का प्रॉब्लम है जिसके अंदर आपको कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन दिया हुआ है। ओके, तो coefficient of absorption A is equal to zero point seven two. ठीक है, उसी तरह से कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन उसकी वैल्यू आपको दी हुई है ज़ीरो पॉइंट टू फोर और आपको बोला गया है then the value of T suffix R is, T suffix R जो है ये कोएफिशिएंट ऑफ ट्रांसमिशन होता है, इसको सिर्फ टी भी लिख सकते हैं। ओके, तो हम लोगों ने ये पढ़ा हुआ है रेडिएशन के अंदर तीनों जो कोएफिशिएंट होते हैं, यानी coefficient of absorption, coefficient of reflection और कोएफिशिएंट ऑफ ट्रांसमिशन, इन सब का जो टोटल है it is always one. Formula याद रखो ये A plus R plus T equal to one. इसमें सारी वैल्यूज पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा zero point seven two plus zero point two four plus T is equal to one. अब ये दो नंबरों को ऐड कर लो तो ये हो जाएगा two plus four is six, seven plus two is nine, मतलब zero point nine six plus T is equal to one. इसका मतलब टी इज इक्वल टू आएगा वन माइनस, ये नंबर उधर जाके माइनस हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स। अब आपको इन दो लोगों का डिफरेंस लेना है तो आप देखो डेसिमल पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो हम इसको ऐसा समझेंगे वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो और इसमें से ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स को माइनस करने का है तो ये हो जाएगा ten minus six is four, यहाँ पे नाइन है तो nine minus nine is zero, one ये चला गया मतलब ज़ीरो। तो इसका मतलब ये हुआ T is equal to zero point zero four. Okay, तो ये वैल्यू रहेगी कोएफिशिएंट ऑफ ट्रांसमिशन की और इस बुक में ये ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है, तो बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। ओके, ये हो गया हमारा आज का सेकंड प्रॉब्लम। अब थर्ड प्रॉब्लम, तीसरा जो प्रॉब्लम, अ, इस बुक में आपको दिया गया है यानी एमसीक्यूज के अंदर, <clears throat> वो है the ratio of emissive power of perfectly black body at 1327 degree Celsius and 527 degree Celsius is. यानी आपको एक परफेक्टली ब्लैक बॉडी दी हुई है, यानी मुकम्मल सियाह जिस्म दिया हुआ है और उसका टेम्परेचर, उसके दो दर्जे हरारत दिए गए, एक है 1327, एक है 527, और आपको इमिसिव पावर का रेशो मालूम करना है। तो देखो इसको किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हम लोग इमिसिव पावर को हम कैपिटल आर ले सकते हैं रेट के तौर पर, या ई के तौर पर, ई भी लिख सकते हैं उसको। तो आर वन जो है R one upon R two, ये हमारा टारगेट है परफेक्ट ब्लैक बॉडी के लिए। ओके, अ, लेकिन इस आर वन के लिए जो टेम्परेचर आपको गिवन है T one is equal to वो है 1327 डिग्री सेल्सियस। अब आप याद रखो कि, अ, डिग्री सेल्सियस नहीं चलेगा, आप, हम लोगों को इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा डिग्री केल्विन में, एब्सोल्यूट टेम्परेचर में। तो हम इसके अंदर 273 ऐड करेंगे, ये हो जाएगा 7 और 3 10, 2 और 7 9 और 1 10, 5, 3 और 2 5 और वो 1 6। इसका मतलब T one is equal to आ गया one six double zero degree kelvin. Okay, तो ये बराबर कन्वर्शन ध्यान में रखना है, डिग्री सेल्सियस से डिग्री केल्विन लाने के लिए प्लस टू सेवेंटी थ्री करेंगे। अब आगे इसको कंपेयर करना है 527 से, तो देखो सेकंड जो टेम्परेचर आपको गिवन है उसकी वैल्यू है 527 डिग्री सेल्सियस, तो इसके अंदर 273 ऐड कर लो, ये हो जाएगा 7 और 3 10, 9 और 1 10, आ, कितना हो जाएगा 7 और 1, वो जो 1 आया इधर तो ये हो जाएगा 8। इसका मतलब टी टू की जो वैल्यू है वो आ गई 800 डिग्री केल्विन। ओके, तो 1327 जो है वो बन गया 1600 और 527 जो है वो बन गया 800 डिग्री केल्विन। अब यहाँ पर आप देखो कि आपको बोला गया है परफेक्ट ब्लैक बॉडी और इमिसिव पावर की बात हो रही है, तो perfect black body emissive power, अ, के लिए जो लॉ हमारे जहन में आएगा वो है स्टेफन बोल्ट्जमैन लॉ। और स्टेफन बोल्ट्जमैन लॉ जो है वो ये वाला था, R proportional to T to the power 4, मतलब इमिसिव पावर या rate of loss of heat is directly proportional to fourth power of temperature, बराबर है। तो ये हो जाएगा, यहाँ पर अगर आपने इसको प्रोपोर्शनलिटी का जो साइन है अगर आप इसको हटाते हैं तो ये ऐसा हो जाएगा आर इक्वल टू ए constant sigma into T to the power 4, ठीक है। अब ये फॉर्मूला हम सिग्मा जो है it is a constant, Stefan constant, तो दो अलग-अलग जगह पर हमको रेट लेना है, इसलिए हम एक काम करेंगे, यहाँ पर जब आर वन लेंगे तो ये आएगा सिग्मा इंटू टी वन का पावर फोर, और जब हम सेकंड कंडीशन लेंगे तो R two is equal to sigma into T two का पावर फोर। बस इन दो लोगों का रेशो लेना है। पहला जो टेम्परेचर आपको दिया हुआ है तो तेरह सौ सत्ताईस है, मतलब इसको आपको ऊपर लेना है आर वन को, ठीक है। तो जब हम इन दोनों को डिवाइड करेंगे ये आएगा R one by R two is equal to sigma into T one का power four upon sigma into T two का पावर फोर। आप लोग देखो सिग्मा से सिग्मा कट जाता, पावर फोर कॉमन निकाल लो तो ये आ जाएगा T one by T two का पावर फोर। इसका मतलब ये आएगा R one upon R two is equal to T one, T one की वैल्यू है सोलह सौ और टी टू उसकी वैल्यू है आठ सौ, लेकिन दोनों का पावर फोर आएगा स्टेफन लॉ के हिसाब से। ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटेंगे, आठ से ये सोलह कट जाता तो बचा टू, इसका मतलब फाइनल आंसर आ गया टू का पावर फोर। अब टू का पावर फोर जो है वो कितना हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, मतलब फोर टू ज़ा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। ओके, तो हमारा फाइनल आंसर जो है वो आना चाहिए R one by R two is equal to sixteen is to one या सिक्सटीन अपॉन वन। आप लोग देखो बुक में जो चार ऑप्शंस आपको दिए हैं उनमें से सेकंड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, यानी सिक्सटीन इज टू वन। तो इस तरह से ये, इस बुक में जो अलग-अलग जो पांच एमसीक्यू दिए हैं तो उनमें से तीन एमसीक्यू हमने कर लिए। शुरू के जो दो एमसीक्यूज हैं तो वो हमने इसलिए नहीं किए क्योंकि वो फ़िलहाल इस साल का यानी दो हज़ार बीस का जो सिलेबस है उसमें से वो डिलीटेड पोर्शन में आएगा, इसलिए उसको, फ़िलहाल देखने की या करने की ज़रूरत फ़िलहाल नहीं है। ओके, चलो अब हम आगे बढ़ाते हैं इसको। आ, इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू जो है आंसर इन ब्रीफ, मतलब अब हमको बहुत छोटे, मतलब बहुत ही, एक सेंटेंस में बोलो या एक वर्ड में या एक आधे फिगर में जो है इसका आंसर आने वाला है। तो आंसर इन ब्रीफ यानी बहुत ही छोटा आंसर आपको देना है, बहुत ही मुख्तसर सा आपको आंसर देना है इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर आप देखो कि जो पहला क्वेश्चन है, what will happen to the mean square velocity of gas of the molecules of a gas if the temperature of gas increases, यानी मीन स्क्वायर वेलोसिटी जो है उसका क्या होगा अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे, तो आंसर होगा इंक्रीज, सिंपल। यानी जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ऑटोमेटिक क्या होगा, आ, जो मॉलिक्यूल्स की जो मीन स्क्वायर वेलोसिटी है वो बढ़ेगा। ओके, तो उसका आंसर रहेगा the mean square velocity will increase. Second question है on what factors do the degree of freedom depend, तो degree of freedom depends on the state of motion, यानी जिस पार्टिकल की आप बात कर रहे हो तो उसकी मोशन कैसे हो रही है, कौन-कौन से टाइप की मोशन हो रही है, तो ट-, मोशन पर डिपेंड करेगा, टाइप ऑफ मोशन पर डिपेंड करेगा। ओके, तो ये, ये इस तरह से कुछ उसमें आएँगे आंसर्स। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड है write down, uh, write ideal gas equation for a mass of 7 gram of nitrogen gas. अब देखो ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इसके अंदर आपको सबसे पहले मास जो है वो दिया हुआ है 7 ग्राम और आपको बोला गया है नाइट्रोजन गैस। ओके, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा केमिस्ट्री आना चाहिए कि नाइट्रोजन गैस जो है आ, उसका मॉलिक्यूलर वेट क्या हो सकता है। तो देखो आप सबसे पहले जो नाइट्रोजन का जो मॉलिक्यूल रहेगा, यानी नाइट्रोजन गैस का, नाइट्रोजन गैस जो है वो डायटॉमिक है। सबसे पहले तो ये ध्यान में रखो डायटॉमिक गैस है, मतलब उसके एक मॉलिक्यूल में दो एटम होते हैं, तो एन टू उसका फॉर्मूला बनेगा, मतलब ये आ जाएगा नाइट्रोजन प्लस नाइट्रोजन। अब एक नाइट्रोजन का जो, अ, एटॉमिक नंबर है वो होता है, अ, 7 और उसका जो मास नंबर होता है वो है 14, तो ये हो जाएगा 14 और इसका भी हो जाएगा 14, इसका मतलब दोनों मिलाकर कितना हो गया 28। तो 28 जो है ये इसका यूँ समझ लो कि मास नंबर आ गया है, तो mass number is equal to आ गया 28। अब यहाँ आप याद रखो कि अगर आप 28 ग्राम अगर लेते हैं, ओके, तो 28 ग्राम का मतलब होगा 1 मोल गैस, 1 मोल गैस मतलब कौन सी गैस, नाइट्रोजन गैस। तो नाइट्रोजन गैस का एक मोल जो है वो 28 ग्राम का होगा। अब अगर ऐसा है तो आपको बोला गया है 7 ग्राम, तो सवाल ये आएगा कि एक मोल में अगर 28 ग्राम है तो 7 ग्राम कितने का होगा। तो हम एक काम करते हैं, इन नंबरों को डिवाइडेड By, मतलब इसको 7 ग्राम बनाना है तो इसके लिए आसान आइडिया यह होगा कि डिवाइडेड By 4, अगर दोनों साइड को 4 से डिवाइड कर दिए तो चार सत्ता अट्ठाईस मतलब 7 ग्राम हो जाएगा और ये आ जाएगा 1 By 4 मोल। इसका मतलब नाइट्रोजन गैस जो है 7 ग्राम जो नाइट्रोजन गैस है तो वो एक्चुअली 1 By 4 मोल है, यानी 1 मोल नहीं है बल्कि वन, 1 मोल का फोर्थ पार्ट है, एक चौथाई जिसको बोलेंगे 1/4 मोल है। ओके, बस अब ये ध्यान में आ गया तो अब हम आइडियल गैस इक्वेशन लिख सकते हैं इजीली। ठीक है, तो देखो ये क्या होगा इसका, आ, अगर आइडियल गैस इक्वेशन अगर हम इसकी लेते हैं तो ये आ जाएगा P V is equal to N R T. इसमें एन का मतलब है नंबर ऑफ मोल्स, और अभी हमने देखा कि नंबर ऑफ मोल का मतलब होगा उस पर्टिकुलर गैस के अंदर, नाइट्रोजन गैस के अंदर अगर 28 ग्राम होती तो एक मोल होता था, लेकिन वो 7 ही ग्राम है, जो, जो नाइट्रोजन गैस दी गई है वो 7 ग्राम है, मतलब वो एक्चुअली 1/4 है, इसलिए एन का मतलब आ जाएगा 1/4। या हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं P V is equal to one by four times R T. लेकिन ये वन By फोर को आप ज़ीरो पॉइंट टू फाइव भी लिख सकते हो। ओके, यानी 1 को 4 से डिवाइड कर दिए तो कितना हो जाएगा zero point two five times R T. तो P V is equal to one fourth, one by four R T या zero point two five R T, ये नाइट्रोजन गैस की आइडियल गैस मतलब इक्वेशन बनेगी सेवन ग्राम के लिए। ओके, चलो अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यानी अगला जो शॉर्ट आंसर जो क्वेश्चन है इसके अंदर आ, वो है, चलो पहले इसको साफ कर लेते हैं। अब इसमें जो है नेक्स्ट अगला प्रॉब्लम, अगला प्रॉब्लम दिया हुआ है if the density of oxygen is 1.44 gram per metre cube at a pressure of 10 का power 5 newton per metre square, find the root mean square velocity of oxygen molecule. देखो बहुत ही आसान और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। आ, सबसे पहले आप देखो कि डेंसिटी ऑफ ऑक्सीजन दिया हुआ है, तो डेंसिटी ऑफ ऑक्सीजन है 1.44 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। आ, साथ ही साथ आपको उसका प्रेशर भी दिया हुआ है, तो pressure is equal to ten to the power five newton per metre square. और आपको बोला है find the root mean square velocity, R M S velocity मालूम करना है। हम लोग उसको we suffix में आर एम एस लिख सकते हैं, तो V R M S is equal to question mark. तो देखो इसको हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। आ, ये प्रॉब्लम कुछ इस तरह से हो जाएगा। आप देखो प्रेशर का जो फॉर्मूला है, KINETIC THEORY OF GASES को बेस बनाकर अगर हम बात करें तो on the basis of kinetic theory of gases pressure is equal to one by three number of molecules into mass of one molecule divided by volume of gas multiplied by V R M S का स्क्वायर। ओके, ये फॉर्मूला है प्रेशर ऑफ गैस का। अब आप इसमें एक चीज पे देखो कि N into M, number of molecules into mass of one molecule, तो ये होना चाहिए total molecule, total mass of the gas. Okay, और अपॉन में वी है, तो अगर हम इसको m अपॉन we अगर लेंगे तो मास अपॉन वॉल्यूम, तो मास अपॉन वॉल्यूम का मतलब ये हो जाएगा डेंसिटी, तो इसको रो ले सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो फॉर्मूला है KINETIC THEORY OF GASES का प्रेशर का जो फॉर्मूला है, तो हम इसको चेंज कर सकते हैं। इसको चेंज करके हम लोग ऐसा लिख सकते हैं P is equal to one by three, ये जो N into M upon V है इसकी जगह पर हम रो ले सकते हैं, यानी density of gas into V square R M S. अब आप देखो वी आर एम एस हमको मालूम करने का है, तो एक काम करो ये थ्री और रो को इधर भेज दो, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा V square R M S is equal to, मैंने इसको लिख दिया, अब ये दोनों इधर आकर उल्टे हो जाना है, ये थ्री ऊपर जाएगा रो नीचे जाएगा, मतलब ये हो जाएगा थ्री पी अपॉन रो, इसका मतलब ये आ जाएगा V R M S is equal to V का जब आप स्क्वायर हटाओगे तो ये हो जाएगा under root three P upon rho. Okay, अब ये आपके पास आर एम एस स्पीड का फॉर्मूला आ गया, मेन फॉर्मूला, मतलब जिसको आपको सॉल्व करना है। ठीक है, बस इसमें सारी वैल्यूज पुट कर दो। चलो इसको यहाँ कर लेते हैं इस जगह पे, ये ऐसा हो जाएगा V R M S is equal to under root, आप लोग देखो ये हो जाएगा थ्री इंटू पी की वैल्यू है टेन का power five divided by rho की वैल्यू है वन पॉइंट फोर फोर।
तो ये आ जाएगा V R M S is equal to under root. आप लोग देखो 1.44 जो है हम यहाँ कर सकते हैं उसको 1.44 जो है इसको अप्रॉक्सीमेटली 1.5 समझ लो थोड़ी देर के लिए। अगर इसको 1.5 समझेंगे तो ये three upon one point five हो गया, और थ्री अपॉन वन पॉइंट फाइव मतलब टू, इसका मतलब ये हो गया two into ten to the power five. अब टेन का पावर फाइव, टेन का पावर ऑड नंबर आ गया, स्क्वायर रूट में ऑड नंबर अगर टेन के पावर में है तो उसको सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल हो जाता, इसलिए बेहतर यह है कि हम उसको एक टेन से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू टेन का पावर फोर। अब इसका फाइनल आंसर आएगा अंडर रूट ट्वेंटी इंटू टेन का स्क्वायर। ओके, बस अब फाइनली हम लोगों को ये देखना है कि अंडर रूट ट्वेंटी जो है वो कितना आएगा। ओके, तो अब इसमें हम लोग स्क्वायर रूट ऑफ ट्वेंटी देखेंगे, ठीक है। तो square root, square root of twenty जो है लॉग टेबल में के हिसाब से इसका जो आंसर हमको इसमें दिख रहा है वो है four point four seven two. Okay, और जाहिर है मल्टीप्लाइड बाय टेन का पावर टू करना है, तो इसका मतलब वी आर एम एस की वैल्यू जो यहाँ पर हमको मिलेगी वो है four four seven point two metre per second. तो ये आंसर आ जाएगा अगर हम अप्रोक्सीमेट का तरीका अगर यूज़ करते हैं तो, मतलब ये इस तरीके से अगर हम इसको अप्रोक्सीमेटली अगर करें तो। लेकिन अगर मान लो कि हमने थ्री को वन पॉइंट फोर फोर से डिवाइड किए तो इसका रियल में जो आंसर यहाँ पर हमको मिलेगा वो मिलेगा two point zero eight into ten to the power four. फिर जब ये टेन का ten, ten, ten to the power five, फिर एक टेन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर पॉइंट एट आ जाएगा। और अब अगर हमने अंडर रूट ट्वेंटी पॉइंट एट को अगर देखें तो उसकी वैल्यू जो आएगी वो वैल्यू होगी four point five six one, four point five six one, और उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा four hundred and fifty six point one metre per second. मतलब एग्जैक्ट आंसर अगर हमको चाहिए तो वो ये है, एकदम एक्यूरेट, पूरी एक्यूरेसी के वाला आंसर अगर चाहिए तो उसका आंसर आएगा four hundred and fifty six point one metre per second. और अगर हम रफली, मतलब अगर हमारे पास टाइम कम है एग्जाम में और, अ, रफली अगर हमको उसका आइडिया लगाना है या रफली अगर कैलकुलेट करना है तो 1.44 को हम 5 इमेजिन करके जैसा मैंने आपको पहले बताया था वैसा हम उसको कर सकते हैं। ओके, तो ये है, अ, इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का जो आंसर होगा, अ, वो इतना आ जाएगा। यानी रफ अगर करते हैं अप्रोक्सीमेट आंसर आएगा 447.2 मीटर पर सेकंड, और मोस्ट एक्यूरेट आंसर अगर लेना है तो उसका आंसर आएगा 456.1 metre per second by using log table. Okay, तो ये था अपना Brief answer in brief section, यानी क्वेश्चन नंबर टू का चौथा प्रॉब्लम, चौथा क्वेश्चन। इसके बाद देखो अगला जो क्वेश्चन है वो है define athermanous substance, diathermanous substance. तो ये ऑलरेडी डेफिनेशन हमने किए हुए हैं, सिर्फ डेफिनेशन देना है आप लोगों को इसमें। क्वेश्चन नंबर उसके बाद थ्री जो है, अब यहाँ से लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चन शुरू हो रहे। ओके, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन अब यहाँ पे एंड हो गए। अब लॉन्ग आंसर जो है उसके अंदर पहले तो पूरे थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जो आप कर सकते हो। पहला जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है यानी क्वेश्चन नंबर इलेवन, वो है calculate the ratio of mean square speed of molecule of a gas at thirty degree kelvin and one twenty degree kelvin. Okay, तो चलो इसको करते हैं। आ, इस प्रॉब्लम का मतलब क्या दिया हुआ है और क्या चीज़ हमको मालूम करना है, तो उसको एक बार आप अच्छे से पहले समझ लो, और क्या चीज़ हम यानी किस तरीके से रेशो मालूम करना है उसको देखो। देखो एक बार फिर से ये क्वेश्चन पढ़ लेते। क्वेश्चन ऐसा है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है ये बुक में। Calculate the ratio of mean square velocity, mean square speed of molecule, molecules of a gas at thirty degree kelvin and one twenty degree kelvin. तो देखो एक टेम्परेचर आपको दिया हुआ है T one is equal to thirty degree kelvin और T two is equal to दिया हुआ है वन ट्वेंटी डिग्री केल्विन, और आपको बोला है mean square velocity, mean square speed जो है तो उसका रेशो निकालना है। तो मीन स्क्वायर वेलोसिटी, अ, हम उसको we square बोल सकते हैं, तो V square one upon V square two, ये हमारा टारगेट है, ठीक है। अ, जाहिर है मीन स्क्वायर वेलोसिटी के लिए हम टेम्परेचर वाला फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखो सबसे पहले तो आप ये चीज़ ध्यान में रखो कि वी आर एम एस का जो फॉर्मूला है वो है under root T. V, V R M S is proportional to under root square root of T, क्योंकि R M S speed of gas जो है वो इनवर्सली, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्क्वायर रूट ऑफ टेम्परेचर के साथ में। तो अगर दोनों साइड का स्क्वायर कर डालें तो ये हो जाएगा V square R M S, uh, is equal to यानी इज प्रोपोर्शनल टू टी, और ये वही वाली चीज़ है डायरेक्टली, मतलब इस तरह से। तो इसका जो करेक्ट आंसर आना चाहिए ये आ जाएगा वी वन का स्क्वायर अपॉन वी टू का स्क्वायर इज इक्वल टू, अ, ये होना चाहिए T one upon T two, यानी इसका सीधा सीधा मतलब ये कितना आ जाएगा T one thirty upon one twenty, zero से जीरो कैंसल, इसका मतलब ये आएगा वी वन का स्क्वायर अपॉन, अ, वी टू का square is equal to one by four, यानी वन इज टू फोर इसका आंसर आना चाहिए। हाँ, आप लोग देखो ये क्वेश्चन अगर मीन स्क्वायर वेलोसिटी का रेशो है तो ये ऐसा आएगा, लेकिन अगर ये रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी का रेशो हो तो फिर इसका आंसर कुछ और आएगा। ओके, मान लो यही वाला क्वेश्चन हम लोग, आ, मीन स्क्वायर वेलोसिटी के लिए भी कर ले, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी के लिए भी करके देख लेते हैं। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि एक गैस का टेम्परेचर इतना है या थर्टी डिग्री केल्विन, फिर उसका टेम्परेचर 120 डिग्री केल्विन किए, और अब आपको बोला जा रहा है कि find the ratio of, uh, R M S speed. Okay, यानी आर एम एस, अ, स्पीड जो है तो इसका रेशो आपको मालूम करना है। तो अब आप यहाँ पे याद रखो कि वी आर एम एस का जो फॉर्मूला है वो है अंडर रूट ऑफ टी के साथ में directly proportional. Okay, mean square velocity का हमने देखा था डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर था, लेकिन आर एम एस स्पीड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी होगा। तो इस लिहाज से ये आ जाएगा V R M S is equal to some constant K into under root of T. और फिर अगर इसका रेशो अगर निकाला जाए तो V one by V two is equal to K से के कैंसिल, अंडर रूट में आ जाएगा T one by T two, अगर आप डायरेक्ट उनको डिवाइड वगैरह करेंगे तो। तो अब इसका आंसर आना चाहिए, अ, अंडर रूट में थर्टी अपॉन वन ट्वेंटी, ये कैंसिल हो जाता, यानी one by four, one by four square root में, तो ये आ जाएगा V one by V two is equal to one by two. यानी आर एम एस स्पीड का रेशो अगर पूछते हैं इस प्रॉब्लम के अंदर तो वन इज टू टू आएगा, और मीन स्क्वायर वेलोसिटी का रेशो अगर पूछते हैं तो आंसर आएगा one is to four. Okay, तो ये था क्वेश्चन नंबर 11। अब क्वेश्चन नंबर 12 जो है वो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है two vessels A and B are filled with same gas where volume, temperature and pressure in vessel A is twice the volume, temperature and pressure in vessel B. Calculate the ratio of number of molecules of gas in vessel A to that in vessel B. देखो बहुत ही आसान प्रॉब्लम है, आपको पहले प्रॉब्लम का मीनिंग समझ लो। प्रॉब्लम का मीनिंग इस तरह से है कि आपको दो वेसल्स दिए, मतलब दो बर्तन दिए आपको, ए और बी, और ये दोनों जो बर्तन है, मान लो एक तरफ एक बर्तन ए है और एक तरफ दूसरा बर्तन बी है। आपको ये बोला गया है कि दोनों के अंदर सेम गैस, गैस है, मतलब हम ये मानकर चलेंगे कि दोनों तरफ आइडियल गैस है और वो भी सेम गैस है। अ, वॉल्यूम, टेम्परेचर और pressure in vessel A is twice, मतलब यहाँ का जो प्रेशर है मान लो कि वो पी वन है, यहाँ का वॉल्यूम वी वन है, यहाँ का टेम्परेचर टी वन है, यहाँ का पी टू है, वी टू है और टी टू है। तो अब इनकी कुछ वैल्यूज फिक्स कर लेते हैं। जैसे पी टू की वैल्यू अगर मान लो पी ले लेते हैं तो पी वन की वैल्यू लेना पड़ेगा टू पी, क्योंकि ट्वाइस दिया हुआ है, इसमें जो कुछ भी है वो इससे ट्वाइस दिया हुआ है। अगर हम V two is equal to V ले लेते हैं तो V one is equal to आ जाएगा टू टाइम्स we, उससे डबल। अगर हम T two is equal to T लेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी टू टाइम्स टी। ओके, करना क्या है इसके अंदर, मालूम क्या करना है, calculate the ratio of number of molecules of gas in vessel A to that in, मतलब हमको मालूम करना है number of molecules in A और number of molecules in B, इन दो लोगों का हमको रेशो निकालना है कि व्हाट इज़ द रेशो, ठीक है। तो देखो एकदम आसान है। सबसे पहले हम यहाँ पर KINETIC THEORY OF GASES का जो मेन इक्वेशन है वो वहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं। KINETIC THEORY OF GASES की इक्वेशन थी P is equal to one by three N into M upon V। याद रखो ये V का मतलब वॉल्यूम है, वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर या volume of the gas, into यहाँ पर हम बोल सकते हैं V square R M S ले सकते हैं। ओके, तो ये जो प्रॉब्लम है, अब आप इसमें एक चीज़ देखो कि अगर मैं यहाँ पर प्रेशर इन ए अगर बात करूँ ए वेसल के अंदर, तो ये इक्वेशन कुछ ऐसी बन जाएगी one by three into N in A. यहाँ पर एन सफिक्स ए का मतलब क्या है, number of molecules in A vessel, into M तो एम ही रहेगा, डिवाइडेड By वी। अब यहाँ पर वी का मतलब मुझे वी ए लेना पड़ेगा, okay, volume in A multiplied by V square R M S, क्योंकि सेम गैस है इसलिए उसकी आर एम एस स्पीड तो वही रहना है। चलो ठीक है, ऐसे ही हम जब बी की बात करेंगे तो वो आ जाएगा one by three into N B into M. यहाँ पे एन बी का मतलब है number of molecules in B, B vessel के अंदर number of molecule upon V suffix B मतलब volume of B multiplied by V square R M S. ठीक है, अब आ, इन दो लोगों, अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखो कि दोनों को कंपेयर कैसे करोगे। आ, हमारा जो टारगेट है वो क्या है, N A upon N B मालूम करना है, तो इन दोनों का रेशो ले लेंगे। ठीक है, चलो इनको यहाँ से अब दोनों का रेशो जो है वो निकाल लेते। अगर इक्वेशन वन को टू से डिवाइड करें तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, P A upon P B is equal to, ये आ जाएगा ऊपर one by three N A into M upon V, in V का मतलब वी ए है, into V square R M S, और नीचे क्या आ जाएगा one by three into N B into M upon V B into V square R M S. Okay, चलो अब ये ऊपर और नीचे जो लोग कॉमन है पहले उनको उड़ा दो और हर एक की वैल्यू रख देते इसमें। तो देखो पी ए इसका मतलब है two times P upon P, क्योंकि डबल दिया हुआ था pressure, is equal to one three one three cancel हो जाता, ये आ जाएगा एन ए, एम से एम कैंसिल हो जाएगा, तो एन ए और ये एन बी नीचे है, तो चलो इसको एन बी ले लेते हैं यहाँ पर, इन टू एम से एम कैंसिल हो जाएगा। अब अपॉन में वी ए है और नीचे वी बी है, तो ये वी बी ऊपर आ जाएगा, मतलब volume of B upon volume of A into R M S speed जो है वो कैंसिल हो जाएगी। ठीक है, तो वैसे हम यहाँ पर आर एम एस स्पीड को अगर टेम्परेचर में कन्वर्ट कर ले तो भी चलता। आप लोग देखो वी आर एम एस की स्पीड जो है ए के लिए ये टेम्परेचर पर डिपेंड करेगी, मतलब इसका जो ताल्लुक है वो टेम्परे एंड, uh, वो टेम्परेचर के ऊपर आ जाएगा, तो स्क्वायर है इसलिए टी, टी आना चाहिए, तो यहाँ पर टेम्परेचर ऑफ ए आ जाएगा और अपॉन में नीचे यहाँ पर आ जाएगा टेम्परेचर ऑफ बी, क्योंकि आर एम एस स्पीड जो है आप लोग याद रखो V R M S is proportional to under root T है, तो V square R M S की जब बात करेंगे तो it is proportional to T हो जाता। ओके, इसलिए वो हम वहाँ पर उसको टेम्परेचर में कन्वर्ट करके लिख सकते हैं। चलो अब एक काम करते हैं, इनमें ये जो लोग हैं इनको इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये पी से पी कैंसिल मतलब टू इज इक्वल टू ये कितना हो गया N A upon N B into V B upon V A. V B का मतलब है two times V upon V, T A, T A का मतलब है two times T upon T, तो ये इसके साथ कैंसिल हो गया, ये इसके साथ कैंसिल हो गया, आ, ये टू से ये टू कैंसिल हो गया। अब ये टू को इधर भेज दो तो ये आ जाएगा N A upon N B is equal to, ये टू इधर मल्टीप्लाइड है, इधर अपॉन में जाएगा मतलब वन बाय टू। ओके, तो इस तरह से हमको यहाँ पर जो ratio of number of molecules of gas A to B वो मिल गया one by two, one is to two. ठीक है, नहीं यहाँ ये उल्टा हो गया है, आप लोग देखो इसमें ये आंसर जो है थोड़ा सा इसमें अलग हो जाएगा। वी बी का मतलब क्या है, वॉल्यूम अपॉन टू टाइम्स वी, और टी ए का मतलब क्या है, अ, two times T upon T, तो ये वी से वी कैंसिल, टी से टी कैंसिल, टू से टू कैंसिल, ये सब कैंसिल हो जाएंगे। तो इसका मतलब सिंपली आंसर क्या आएगा, N A upon N B is equal to, ये टू जो है ये कैंसिल नहीं हुआ बल्कि ये बाकी है, इसका मतलब ये टू बचेगा, तो ये इसको हम लिख सकते हैं टू बाय वन। इसका मतलब हमारा जो आंसर है वो आना चाहिए two is to one. Okay, तो ये आप देखो बराबर यहाँ पे वॉल्यूम इन बी लेना था हमको, इसलिए इस तरह से हो गया। ओके, ये हो गया, मतलब इस तरह से हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है उसको कर सकते हैं, उसका फाइनल आंसर आएगा two is to one. Okay, अब हम आज का यानी आज के इस लेक्चर का लास्ट आखिरी वाला जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नंबर थर्टीन, वो कर लेते हैं। तो देखो प्रॉब्लम नंबर थर्टीन जो आपको, आपको मतलब इस तरह से हम उसको करेंगे। प्रॉब्लम नंबर थर्टीन क्या चीज़ है पहले वो देख लेते हैं। A gas in a cylinder is at a pressure P. If the masses of all the molecules are made one third of their original value and their speeds are double, then find the resultant pressure. देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
आ, सबसे पहले आपको बोला गया एक गैस, यानी एक सिलेंडर के अंदर एक गैस है जिसका प्रेशर जो है, दबाव, वो P है। If if the masses of all the molecules are made one third, यानी हर हर मॉलिक्यूल का जो मास है वो वन थर्ड करे, कैसे, ऑफ देयर ओरिजिनल वैल्यू, यानी उनकी जो ओरिजिनल जो मास था उसको वन थर्ड करे, and their speeds are double, और उनकी उनकी जो स्पीड है, उनकी जो रफ्तार है तो उसको डबल कर दिए। फाइंड द रिजल्टेंट प्रेशर, यानी जो फाइनल प्रेशर जो बनेगा तो वो क्या होगा। तो देखो इसको किस तरह से कर सकते हैं आप लोग। सबसे पहले प्रेशर की इक्वेशन ध्यान में रखो। KINETIC THEORY OF GASES को बेस बनाकर अगर हम बात करें तो प्रेशर का जो फॉर्मूला बनता है वो है one by three into N into M upon V into V square R M S. Okay, अब ये जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले के अंदर आ, हम लोग कुछ चेंजेस करेंगे। जैसे सबसे पहले इसको हम लोग P1 बोल देते हैं इनिशियल प्रेशर के लिए, ठीक है, तो ये सब ऐसा रहेगा। और जब हम P2 की बात करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाय थ्री इंटू, अब इसमें क्या क्या चेंजेस करें वो आप देखो, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो सेम है, लेकिन मास जो है हर हर मॉलिक्यूल का जो मास है वो वन थर्ड बना दिए, मतलब m की जगह पर हम ले लेंगे one by three M divided by volume उतना ही है जितना था, मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी के बारे में आपको बोला गया है देयर स्पीड्स आर डबल, यानी उनकी रफ्तार जो है वो डबल कर दिए, तो यहाँ पर इसका मतलब ये हो जाएगा two times V R M S का स्क्वायर, क्योंकि वेलोसिटी का स्क्वायर है तो वेलोसिटी डबल हो गई तो टू का भी स्क्वायर आ जाएगा उसमें। ओके, इसका मतलब ये आ जाएगा P two is equal to, अब आप इसको ऐसा कर सकते हैं one by three N into M upon V, और ये जो वन बाय थ्री है मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ इंटू, यहाँ से आप देखो कि ये टू का जब स्क्वायर करोगे हो जाएगा four into V R M S का स्क्वायर। और अब अगर आप देखेंगे तो वन बाय थ्री और फोर सिर्फ इनको छोड़ दिया जाए तो बाकी पूरा का पूरा पी वन है। इसका मतलब हम इसको लिख सकते हैं पी वन इंटू, यानी ये पूरा पी वन है और बचा हुआ कौन है तो फोर बाय थ्री। ओके, इसका मतलब फाइनल प्रेशर जो आएगा तो P two is equal to, अगर इसको पी, इसको प्रेशर पी दिया हुआ था ना अपने को, इसलिए हम उसको लेंगे P by four by three into P, यानी final pressure of the gas जो है वो होगा four, four by three times P. Okay, इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में हमने, अ, जो हमारी बुक में, मतलब टेक्स्ट बुक में जो एक्सरसाइज दी हुई है उसके कुछ एमसीक्यूज, कुछ ब्रीफ क्वेश्चंस और कुछ लॉन्ग आंसर जो क्वेश्चंस है वो किए। बाकी जो न्यूमेरिकल्स है तो वो अब, अ, अगले लेक्चर में इंशाल्लाह हम लोग करेंगे। ओके, कीप स्टडिंग, खुदा हाफिज़।